Hello everyone. Welcome back to my channel. Simple beauty and lifestyle in Hindi Hello everyone. Welcome back to my channel Friends! आज मैं आपके सार्थ करूँगी कि किस तरह से आप 1 week में डाक सर्कल को हटा सकते हैं friends इसार्क सर्कल कूं होते हैं , आठे 시청 ना सोन, कम पानी पीन और बहुत कम नी डिलेना सबसे सबसें यूज करी हैं आपै वी अप सबसें पहले क्या करूंभाइक है यूज उसी पयोटे इसको में चाहे वह आप प्लार्ट से निगाल सकते हैं या व法 σबुज़ इस प्रोसेस में ने दो चमच करीबन लिया हुआ है। मेरे जो सेकेंड इसमें इंग्रेडियंट्स होगा वह है वाइट्मिन एके टेपलेट्स वाइट्मिन इंग्रेडियंट्स को रिड्यूस करना है और रिंखले भी हटाता है। मेरी जो थर्ड इसमें एंग्रेडेंस होगा वह है आलू के रस को आलू को मैंने एंगिस करके रखा हुआ था अब पानी छोड़ रहा है इस तरह से करीबन डेल से दो चमच आप आलू के पानी को इसमें रस को मिला ले फ्रेंड्स ये बेहद अच्छा होता है आलू का पानी ऑनी की आलू का आओठ आखो के लिए ना कुदिव और रिंकल्स को भी रिडूस करेगा और इसकी आखों के डार्क जो एरिया उसको लाइटन करेगा इस तरह से आप कहीं पर इसको रख लें एक हपते तक यह आपका से अराम से बसे कर सकते हैं इसको ढबनी बसी कर यह कर सकते हैं यह सीरभा इर्ग केह काम करेंगा और दिरे दिरे आइकों के आरिये को यह टार्प करेंगा जो डॉट्क सरकल भी क fine जाले हैं किछन में इस तरमरीक हल्दी जो एक चिचन में इसी ली अवैलेबल होती है कि अध्य चिप बहुत सारी इसे प्रॉपर्टी जो जो एक लेक लिए तो जो एक लिए तो पहली जो है तरमरीक हल्दी तरफा में यूस कर रही हूं गोड़े चली है ऩालो वैरा जेल, तरफा मैं यूस कर रही हो है त्रफ नहीं जोड़ एंटेज शोरवाजों, कर रही है है जल तरफा में गैट चली है। अब मैं इसमें एड़् कर रहे हूं आलु का जूस जो निकाल के रखा हुआ था इसमें एड़् कर दें यह सारे इंग्रेट्स नेचुरली है आपके घर पे इजीली अवेलेबल हो जाएंगे अलु का जूस जूरियों को भी रिमूप करने में बहुत है इस तरह से एक थिक प मैंने बना रखा है इसका आप आखों के नीचे दिन में दो टाइम इसको आप लगा कर आधी घंटे के लिए इस तरह से छोड़ दें आखों के डार्क सर्कल को भी रिडूस करेगा और आपकी चुर्यों को भी यह कम करेगा तो यह दोनों यह सीरम और यह पैक यह दोनों ब झाल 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 झाल